लखनौ के अमोसी एरपोर्ट पर जबसे लक्षमर जी की 12 फीट उची प्रतिमा को इस्थापित किया गया है तभी से लखनौ का नाम बदलने की कवायद तेज हो गई है भाजपा सांसद संगमलाल गुपता ने प्रधान मंतरी नरेंद मोधी ग्रह मंतरी अमिश्या और उत्रप्रदेश के मुख मंतरी योगी आदित नात को पत्र लिखकर लखनौ का नाम लखनपुरी किये जाने की बात कही है लखनौ के स्वर्गिय इतिहासकार डॉक्टर योगेश परवीड और वर्तमान इतिहासकार डॉक्टर अवी भट ने भी माना है कि लखनौ का नाम पहले लक्षमरपुर था और उन्होंने ही लखनौ शहर को बसाया है और श्रीराम भगवान ने उनको ये शहर उपहार में दिया था नवाबो का शहर लखनौ जिसकी नजाकत नफासत और रूहानियत पूरे विश भर में मशूर है लखनौ का नाम सुनते ही लोगों को यहां के नवाब और कबाब दोनों याद आ जाते हैं क्या इस लखनौ की जो नफासत है नाम बदले जाने से गायब हो जाएग क्या से लखनो के युवा आपको नाम अप जाओगी आपका इसकी क्या विचार है क्या सोचते हैं है आप लखनो की युवा होने के नात मैं यही सोचता हूं कि जो है लखनों का नाम जैसे हम लोग ने सुनते चले आए वाजी लिशार ने रखा था कि लखनों तो यह लखनों का मतलब एक नाम लखनों के उपर बहुती एकड़ा परफेक्ट बैठ ता इसका नाम चेंज करने से कोई मतलब नहीं ठीक अब लखनों में आता अब जैसे हम लोग है याँ या पर लखनों में तो आप कहीं भी चले चले जाए लखनों में या आप लागनों के आउटर कहीं करा रहें अगर आप लखनों से हैं तो लखनों परफेक्ट है उसको बदलने से कोई फाइदा नहीं आपके कहते नाम मुस्कुराईएं अब ल जो नाम है वही अच्छा नाम है बाद लोग फैदा है लोग भूल बहुत ज्यादा ही अच्छी सिटी है मुझे मतलब यहां काफी प्यार मिलाए लोगों से काफी अच्छी अच्छी लोग रहते हैं हर चीज अच्छी लगती है लखनाओ में मतलब क्या ही बता है जितना बोल सकते हैं बहुत कम है उसके लिए अपका नाम क्या है अभिष्यक नाम है मेरा और कहां से आए मैं आया हूं मत्रा से कोटा राजिस्तान रहता था वहां तो ऐसी और जानकारे के लिए मेरे साथ में लखनों से अंजली सिंग राजपूत न्यूज 18